नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। भारत की टेनिस सनसनी सानिया मिर्जा ने 2010 में पाकिस्तान के स्टार ऑलराउंडर शोएब मलिक को अपना हमसफर चुना था। आखिर सानिया मिर्जा ने सरहद पार के क्रिकेटर से शादी क्यों की, इसका खुलासा उन्होंने हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान किया। सानिया मिर्जा ने पाकिस्तानी स्पोर्ट्स एंकर जैनब अब्बास को बताया कि शोएब मलिक ने जिस तरह से उन्हें शादी के लिए प्रपोज किया था वो बेहद शानदार था। वो शोएब को इनकार ना कर सकीं। सानिया मिर्जा ने जैनब अब्बास से बातचीत करते हुए कहा, कुछ महीनों तक एक दूसरे को डेट करने के बाद शोएब मलिक ने मुझे सीधे कह दिया कि वो मुझसे शादी करना चाहते हैं। शोएब ने कहा कि मैं भारत आकर तुम्हारे परिवार से मिलना चाहता हूं, अगर तुम्हारा जवाब हाँ है तो मुझे बता देना। सानिया ने आगे कहा, मुझे शोएब मलिक की बात में काफी सच्चाई नजर आई। मुझे लगा कि उसमें कोई दिखावा नहीं था, वो उनकी सच्ची भावना थी जिसे उन्होंने महसूस किया और मुझसे इजहार कर दिया। सानिया ने कहा कि उन्हें शोएब मलिक की यही बात बेहद पसंद आई क्योंकि वो दिखावा नहीं करते। उन्होंने घुटनों के बल बैठकर मुझे प्रपोज नहीं किया, जो कि उनका स्टाइल नहीं है। शोएब मलिक बहुत सरल हैं। सानिया मिर्जा ने जैनब अब्बास को इसी इंटरव्यू में बताया था कि वो शोएब मलिक की एक आदत से नफरत करती हैं। सानिया मिर्जा ने कहा कि जब उनके बीच झगड़ा होता है तो शोएब मलिक अपने दिल की बात नहीं बताते हैं, वो उसे अपने तक ही सीमित रखते हैं। बता दें, शोएब मलिक से पहले सानिया मिर्जा की जिंदगी में सोहराब मिर्जा थे। सोहराब और सानिया बचपन के दोस्त थे और साल 2009 में दोनों ने सगाई कर ली थी। हालांकि कुछ कारणों की वजह से ये सगाई टूट गई, जिसके बाद शोएब मलिक सानिया की जिंदगी में आए। दोनों ने 5 महीनों तक एक दूसरे को डेट किया और 12 अप्रैल 2010 को दोनों ने निकाह कर लिया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद।